Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बिहार में जो भर्ती निकली हुई police की, Vanpal की जो भर्ती निकली हुई उसके बारे में हम आज डिटेल से बात करेंगे और क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, क्या इसकी सैलरी होगी और क्या एजुकेशन है, इस पर कब लास्ट डेट है और कितनी फ़ीस है, किसके लिए कितनी वैकेंसियाँ रिजर्व हैं, हम इस पर बात करेंगे। ओके फ्रेंड्स, चलिए बने रहिए हमारे साथ। पर्यावरण वन एवं जल परिवर्तन विभाग बिहार सरकार में Vanpal फॉरेस्टर की वैकेंसियाँ आई हुई हैं। इन पदों पर भारतीय पुरुष और महिला कोई भी व्यक्ति ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। इसमें भारत से कोई भी व्यक्ति India का रहने वाला हो, भारतीय हो, वो आवेदन इस पर कर सकता है फ्रेंड्स। इस पर जो टोटल वैकेंसियाँ हैं वो हैं 236 वैकेंसियाँ दी गई हैं, 236 वैकेंसियाँ दी गई हैं फ्रेंड्स। और थोड़ा डिटेल्स जान लेते हैं इसके बारे में। पर्यावरण जल पर्यावरण वन एवं जल परिवर्तन विभाग बिहार सरकार में Vanpal की वैकेंसी निकली। किसकी? फॉरेस्टर की वैकेंसी निकली। इसमें जो वेतन है, पेमेंट दिया जाएगा लेवल फाइव का होगा, उनतीस हज़ार दो सौ से स्टार्टिंग होगी, बानवे हज़ार तीन सौ तक लास्ट पेमेंट होगी। ठीक है, पेमेंट बहुत अच्छी दी गई है फ्रेंड्स। इस पर रिक्तियों की संख्या इस पर जो दी गई है वो कितनी दी गई है? रिक्तियों की संख्या दो सौ छत्तीस दी गई है। इन पदों पर नियुक्त होते सुयोग्य भारतीय पुरुष एवं महिला आवेदन कर सकते हैं। जो लोग भारतीय हैं, इंडियंस हैं, वो लोग इस पर आवेदन कर सकते हैं। वह किसी भी राज्य का रहने वाला व्यक्ति भी हो वो इस पर आवेदन कर सकता है। जो ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होंगे, प्रारंभ होंगे, जो डेट होगी वो होगी सत्ताईस जुलाई से स्टार्ट है, सत्ताईस जुलाई से स्टार्ट है। और इसकी जो अंतिम तारीख है वो इस पर अंतिम तारीख दस दिसंबर, हाँ दस सितंबर है, सॉरी, सत्ताईस जुलाई से स्टार्ट होंगे, दस सितंबर इसकी अंतिम डेट। रिक्त पद Vanpal या फॉरेस्टर के कितने दिए गए हैं? दो सौ छत्तीस दिए गए हैं। इनका विवरण जान लेते हैं। सामान्य के लिए, जनरल वर्ग के लिए कितने दिए गए? इक्यानवे पद हैं और इसमें महिलाओं के लिए बत्तीस पद आरक्षित हैं। मतलब नाइन्टी नाइन्टी वन में कितने महिलाओं के लिए आरक्षित हैं? बत्तीस सीटें उनके लिए आरक्षित हैं इक्यानवे में। और जो आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग हैं, टू नंबर पे ईवीएस के लिए, ईवीएस की जो टोटल वैकेंसियाँ हैं वो तेईस हैं और इनमें जो आ, महिलाओं के लिए वो छः पद दिए गए हैं, महिलाओं के लिए छः पद इसमें आरक्षित किए गए हैं। और तीन नंबर पे एससी के लिए, अनुसूचित जाति के लिए इसमें सैंतीस पद हैं टोटल। और इसमें जो महिलाओं की सीटें हैं वो तेरह सीटें हैं और इन तीनों में बैकलॉग की सीटें नहीं दी गई हैं, ध्यान रखें आप। और चार नंबर पे अनुसूचित जाति के लिए एसटी के लिए इसमें टोटल तीन सीटें दी गई हैं और एक सीट किसके लिए? महिलाओं के लिए है और एक सीट बैकलॉग के लिए दी गई है। और अन्य पिछड़ा वर्ग की अति अत्यंत पिछड़ा, अत्यंत जो पिछड़े वर्ग के लिए उनके उनचास पोस्टें दी गई हैं टोटल। महिलाओं के लिए जो है वो चौदह हैं, बैकलॉग के लिए कितनी है? आठ पोस्टें दी गई हैं। ये किसके लिए है? अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए ये सीटें दी गई हैं। टोटल उनचास हैं, महिलाओं के लिए चौदह हैं और बैकलॉग के लिए कितनी हैं?
जो फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए कितनी है, आठ सीटें दी गई हैं इस पर। और जो पिछड़ा वर्ग है वो अत्यंत पिछड़ा था, ये पिछड़ा वर्ग है, इसमें चौबीस दी गई, महिलाओं के लिए आठ सीटें हैं, बैकलॉग के लिए कोई सीट नहीं है, ध्यान रखें आवेदन करते समय। और सात नंबर पे पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए जो सीटें हैं वो कितनी हैं, वो नौ सीटें हैं टोटल, इसमें अलग से कोई सीट के लिए आरक्षण नहीं है इसमें। और बैकलॉग के लिए दो सीटें हैं। टोटल जो वैकेंसी हैं वो दो सौ छत्तीस हैं, टोटल वैकेंसी हैं इसमें दो सौ छत्तीस हैं। पढ़ लेते हैं खा नंबर पे क्या दिया गया। इस पे जो जो लोग स्वतः के स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं केंद्र सरकार में, पेंशन स्वीकृत हैं, उनके पोता पोती या नाती नातिन जो कुल पद आरक्षित हैं उनके लिए पाँच पद आरक्षित किए गए हैं। जो लोग स्वतंत्रता सेनानी हैं उनके पोता पोती नाती नातिन उनके लिए पाँच पद आरक्षित किए गए हैं या रिजर्व किए गए हैं टोटल दो सौ छत्तीस पदों में से। ओके, ध्यान दें इसमें महिलाओं के लिए जो आरक्षण है टोटल जो टोटल सीटें हैं दो सौ छत्तीस में तीन परसेंट उनको आरक्षण दिया जाएगा। जो जो भी वैकेंसी आई हैं दो सौ छत्तीस में दो सौ छत्तीस का आप लोग तीन परसेंट निकाल लें, जो वैकेंसी होंगी वो महिलाओं को दी जाएंगी। ओके, इस तीन प्रतिशत आरक्षण को अक्षुण्ण रखते हुए, मतलब इसमें कोई नहीं छुएगा, ठीक है, आरक्षित गैर आरक्षित वर्गों के सत्तानवे प्रतिशत पदों के विरुद्ध पैंतीस प्रतिशत पद आरक्षित गैर आरक्षित कोर्ट में महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे, समझे। सभी जो सब में जैसे कि किसी में उनचास दी, किसी में इक्यानवे दी गई, उनके लिए जो वैकेंसियाँ होंगी उसमें उनके लिए पैंतीस प्रतिशत आरक्षित होगा। टोटल पद का तीन प्रतिशत दिया जाएगा उनको, टोटल पद का तीन प्रतिशत महिलाओं के लिए आरक्षित होगा। और इस पे जो इसमें आवेदन कौन कर सकते हैं उसके लिए चलिए बात कर लेते हैं। इस पर भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है इस पर, ठीक है। वनपाल भर्ती न्यूनतम न्यूनतम जो शैक्षिक योग्यता है वो क्या है, इसमें इंटर पास होना चाहिए, विज्ञान से पास हो या साइंस साइड या आर्ट्स साइड वो चलेगा, ठीक है। इस पर ज़्यादातर इस पर विज्ञान पे जोर दिया गया है, ठीक है। विज्ञान से इंटर आपको पास होना चाहिए। विज्ञान का मतलब आप पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो लिए हो सकता है और मैथ भी, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ भी, वो लोग इस पर पात्र होंगे। और आप वीडियो को पॉज करके देख लेना। अभ्यर्थी की उम्र मैट्रिक और समकक्ष परीक्षा के जो इस पर डेट दी गई है, आपका जन्म तिथि दिया गया है, उसके अनुसार आप फॉर्म इसको फिल करें। और जर्नल के लिए जो इसमें एज दी गई है अठारह से पच्चीस साल, अठारह से पच्चीस साल वो जर्नल के लिए। ओबीसी के लिए जो दिया गया है इस पर, ओबीसी के लिए इस पर दिया गया है अठारह अठारह से पच्चीस साल और उनको दो साल का छूट मिलेगा, तीन साल का छूट मिलेगा, सॉरी। टोटल उनका जो होगा वो सत्ताईस साल के अगर हैं तो इस पर फॉर्म डाल सकते हैं, ठीक है। अठारह से सत्ताईस के बीच हैं ओबीसी वाले तो इस पर फॉर्म डाल सकते हैं, वो महिला हो या पुरुष हो।
अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम 18 साल अधिकतम 30 वर्ष के लिए दिया गया है उनको। जो एस सी एस टी होंगे उनके लिए 18 से 30 के बीच में उनकी एज होनी चाहिए, वो लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। एस सी एस टी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए ये रहेगा उस पर। ओके, बिहार आगे पढ़ लेते हैं इसके बारे में। पाँच नंबर पर बिहार सरकार में कार्यरत ऐसे सरकारी सेवक जिन्होंने कट ऑफ तिथि तक नियमित सेवा में न्यूनतम तीन वर्षों न्यूनतम तीन वर्षों की अवधि पूरी कर ली हो, वो इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहें तो उनके लिए आयु सीमा में अधिकतम पाँच वर्ष की छूट होगी। जो लोग बिहार में सरकारी सेवा में काम कर चुके हैं बिहार सरकार में, अगर वो लोग आवेदन करेंगे तो उनको अधिकतम पाँच साल की और छूट दी जाएगी। ओके, सिक्स नंबर, अभ्यर्थी के आयु की गणना मैट्रिकुलेशन समकक्ष प्रमाण पत्र के आधार पर की जाए। मतलब हाई स्कूल की जो मार्कशीट होगी आपकी दसवीं की, उसके अनुसार आपकी क्या होगी, आयु की गणना की जाएगी, एज की गणना की जाएगी। ओके, शारीरिक मापदंड क्या होगा, चलिए इस पर बात करते हैं थोड़ा। अभ्यर्थी का शारीरिक मापदंड, इस पर न्यूनतम जो ऊंचाई है मतलब हाइट कितनी होगी इस पर, वो होगी 160 सेंटीमीटर, 160 सेंटीमीटर होगी। और बिना न्यूनतम सीना कितना होगा बना बिना फुलाए या एक्सपेंडेड किए हुए कितना होगा 79 सेंटीमीटर या उन्यासी सेंटीमीटर। और अन्य के लिए कितना होगा इक्यासी सेंटीमीटर। और सीने का न्यूनतम फुलाव कितना होगा पाँच सेंटीमीटर। आपका जर्नल मतलब नॉर्मल जो सीना होगा वो कितना होगा 79 सीना होना चाहिए, 79 परसेंट। और जब उसको फुला लें आप, एक्सपेंड कर लें तो पाँच सेंटीमीटर एटलीस्ट कम से कम आप उसको एक्सपेंड कर सकें या फुला सकें सीना को, ठीक है। और चार नंबर पर जो इस पर पैदल चलने की क्षमता है चार घंटे में पुरुषों के लिए, चार घंटों में ये पुरुषों के लिए कितना है पच्चीस किलोमीटर उनको चलना है, चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर उनको वॉकिंग करना है। और जो महिलाओं के लिए है, महिलाओं के लिए इस पर चौदह किलोमीटर चलना है चार घंटे में, ठीक है। और अन्य के लिए जो होगा वो चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर ही चलना है। महिलाओं के लिए भी नीचे दिया गया है, बता रहे हैं आपको डिटेल से। न्यूनतम ऊंचाई जो महिलाओं की होगी वो 155 सेंटीमीटर होगी, अन्य के लिए 160 होगी। इस पर पैदल पैदल चलने की क्षमता जो महिलाओं की होगी वो चार घंटे में चौदह किलोमीटर महिलाओं को चलना होगा। वो अभी से फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दें, चार घंटे में उनको चौदह किलोमीटर चलना होगा। और अन्य महिलाओं के लिए भी यही मापदंड रहेंगे।
आवेदन कलेक्ट करने के बाद क्या होगा, उनको एडमिट कार्ड भेजे जाएंगे। एडमिट कार्ड भेजने के बाद उनका जो एग्ज़ाम होगा उस पर लिखित परीक्षा पत्रों में कितने सौ क्वेश्चन दिए जाएंगे, वो बहुविकल्पी होंगे, एमसीक्यू दिए जाएंगे, बहुविकल्पी क्वेश्चंस होंगे ऑप्शन वाले, वो कितने होंगे, सौ क्वेश्चंस होंगे और दो घंटे का समय दिया जाएगा आपको, दो घंटे का समय दिया जाएगा। सौ क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का समय दिया जाएगा। जो प्रश्नों का स्तर होगा, लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के इंटरमीडिएट बिहार में टेन प्लस टू प्लस स्तर की होगी। हिंदी भाषा का ज्ञान छोड़कर, हिंदी भाषा का ज्ञान छोड़कर प्रश्न हिंदी व अंग्रेजी दोनों माध्यम में होंगे। केवल हिंदी के जो क्वेश्चंस आएंगे वो केवल हिंदी में ही होंगे और बाकी जो भी क्वेश्चंस होंगे मैथ, रीजनिंग्स, अदर्स के, जीके के, वो दोनों लैंग्वेज में होंगे, हिंदी में भी होंगे और इंग्लिश में भी होंगे। सामान्य विज्ञान के प्रश्न मैट्रिकुलेशन टेन प्लस टू प्लस थ्री प्रणाली की दसवीं कक्षा अथवा समकक्ष स्तर के होंगे, दसवीं कक्षा लेवल के होंगे। भौतिक शास्त्र जो फिजिक्स के क्वेश्चंस होंगे, भौतिक व रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, भौतिक रसायन व जीव विज्ञान के जो क्वेश्चन होंगे, गणित के प्रश्न जो होंगे इंटरमीडिएट के टेन प्लस टू प्लस थ्री प्रणाली के होंगे, कक्षा बारहवीं के स्तर के प्रश्न होंगे। इस हिसाब से आप अपनी तैयारी करके चलें। ओके, इस पे जो प्रश्न पत्र में टाइम दिया होगा वो दो घंटे का समय दिया जाएगा, सौ प्रश्न होंगे टोटल और एक एक आपका जो उत्तर होगा वो चार अंकों का होगा, एक प्रश्न चार अंकों का होगा। लिखित परीक्षा का पूर्णांक कितना होगा, चार सौ अंकों का होगा। भाग एक में प्रश्न पंद्रह सामान्य ज्ञान से होंगे, ठीक है, सामान्य ज्ञान से पंद्रह क्वेश्चन होंगे और भाग टू में पंद्रह प्रश्न तार्किक रीजनिंग के कौशल से संबंधित होंगे, ठीक है, प्रश्न तार्किक होंगे। और भाग तीन में पचास प्रश्न भौतिक शास्त्र, रसायन, जीव विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पर और गणित पर आधारित होंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री इसमें साइंस का वेटेज ज़्यादा होगा, साइंस का, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो और मैथ का, इसमें फिफ्टी क्वेश्चंस इन दोनों से पूछे जाएंगे। फिजिक्स से केमिस्ट्री, जीव विज्ञान और गणित से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाएंगे, आप लोग इस पर ज़्यादा ध्यान दें। भाग चार में बीस प्रश्न होंगे, दस प्रश्न हिंदी के होंगे, दस प्रश्न अंग्रेजी के होंगे। इसमें इसका उद्देश्य, भाग चार का उद्देश्य हिंदी व अंग्रेजी भाषा में अपने विचारों को सही रूप से प्रकट करना, गंभीर तर्कपूर्ण गद्य को पढ़ने एवं समझने की योग्यता की परीक्षा करना है, ठीक है। और इस पे जो प्रश्न होंगे, दस प्रश्न जो हिंदी के होंगे उसमें क्या होगा, गद्यांश को पढ़ के उनके उत्तर को आपको देना होगा, गद्यांश को पढ़ के आपको उनको उत्तर देना होगा। और शब्दों का सही प्रयोग, इसका मतलब कि आपको सिनोनिम्स, एंटोनिम्स हिंदी और अंग्रेजी, पर्यायवाची विलोम शब्द कंप्लीट करने होंगे और अंग्रेजी व्याकरण भी अच्छी होनी चाहिए इन बीस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए।
और इसमें माइनस मार्किंग भी होगी, निगेटिव मार्किंग भी होगी इस परीक्षा में। इस परीक्षा में जो निगेटिव मार्किंग का जो प्रावधान किया गया है वो कितना है, एक तिहाई है, एक बट्टे तीन अंक काटे जाएंगे अगर आपने एक उत्तर गलत किया, एक प्रश्न गलत किया तो आपका एक तिहाई, वन बाई थर्ड क्या होगा, माइनस मार्किंग है इस पर। क्वेश्चन को सोच समझ कर ही करें, ओके। यदि किसी अभ्यर्थी ने एक ही क्वेश्चन के एक से अधिक उत्तर दिए हैं तो वो क्या है, गलत माना जाएगा, ठीक है। इन सब चीज़ों का ध्यान रखें आप। अगर आपने कोई उत्तर नहीं दिया तो वो क्या है, निगेटिव मार्किंग में नहीं। इस पे क्या है, आपको अपनी ओ एम आर सीट को बहुत अच्छे से फिल करना होगा, ठीक है। कोई भी गलत रोल नंबर्स या अपना नाम उस पर फिल ना करें, भली भांति उसके ओ एम आर के निर्देश को पढ़ ले, फिर इसके बाद क्या करें, ओ एम आर सीट भरें। क्योंकि अगर ओ एम आर भरने में आपकी गलती होगी या अनुक्रमांक नंबर आपने काटा है ब्लेड या और किसी वाइटनर का यूज किया तो आपका क्या है, परीक्षा का जो ओ एम आर सीट हो वो जाँच ही नहीं जाएगी, ठीक है, इसका मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। और ध्यान दें इस पर जो परीक्षा में जो पासिंग के लिए कितने न्यूनतम मार्क्स की ज़रूरत होगी। परीक्षा में विभिन्न कोड के लिए न्यूनतम जो अर्हता है कट ऑफ मार्क्स कितने होंगे। सामान्य वर्ग जनरल के लिए चालीस प्रतिशत लाना अनिवार्य है, तब उसे पास माना जाएगा। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए छत्तीस दशमलव पाँच, thirty six point five percent लाएगा तब वो पास माना जाएगा। इस पर इतना न्यूनतम उसको लाना है। पिछड़ा वर्ग एनेक्सचर अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस प्रतिशत रखा गया है। जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग की श्रेणी में आते हैं उनको चौंतीस प्रतिशत अंक लाना ही है, ठीक है, पास होने के लिए परीक्षा में। अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए एस सी एस टी के लिए बत्तीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, तब उन्हें पास माना जाएगा परीक्षा में। तब उन्हें शारीरिक परीक्षण के लिए या शारीरिक दक्षता के लिए आगे प्रोसीड किया जाएगा। ध्यान रहे आप लोग इसका ध्यान दें। एक बात का आप लोग विशेष ध्यान दें, ऑनलाइन आवेदन करते समय आप लोगों को क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही डालें जो आपके पास हो, क्योंकि जो भी जानकारी होगी आगे की वो आपको मोबाइल नंबर और या ईमेल पे प्रोवाइड कराई जाएगी। इसलिए जो फॉर्म भरते समय कोई भी गलत जानकारी ना दें। अगर आप कोई भी गलत जानकारी आवेदन में लिखते हैं तो आप, आपकी जो कैंडिडेचर होगी वो निरस्त कर दी जाएगी। इसलिए आप सही सही जानकारी फिल करें, ओके। अगर आप इस प्रकार की कोई गलत सूचना देते हैं तो आपका जो उम्मीदवारी है वो रद्द कर दिया जाएगा। इसलिए आप क्या करें, सही सही जानकारी फिल करें। पढ़ लेते हैं, चलो इसके बारे में बताते हैं आपको। आवेदन के उम्मीदवार अंतिम रिजल्ट प्रकाशन के पूर्व किसी भी समय निम्नलिखित कारणों से बिना सूचना के रद्द की जा सकती है। समझे, आवेदक की उम्मीदवारी जो रिजल्ट के प्रकाशन के पूर्व किसी भी समय क्या की जा सकती है, निरस्त की जा सकती है। नंबर वन पे क्या है, आवेदन का प्रथम भाग पंजीकरण भरा जाना, परंतु द्वितीय भाग को भर कर ना सबमिट करना। क्या होगा, वो उम्मीदवार की जो फॉर्म होगा उसको क्या किया जाएगा, उम्मीदवार की उम्मीदवारी अनरजिस्टर्ड कर दी जाएगी या रद्द कर दिया जाएगा। पॉइंट दो नंबर क्या है, आपको क्या करना है, जो फॉर्म है उस पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर है पहले, दूसरे बाद में क्या है उसको दो तीन भाग को फिल करना है। इसलिए आप क्या करें, पूरा फॉर्म अच्छे से फिल करें। अगर ऐसा नहीं करेंगे आप तो आपका जो फॉर्म होगा उसको क्या किया जाएगा, रद्द कर दिया जाएगा। ठीक है, आवेदक द्वारा जो फोटो है, फोटो है या हस्ताक्षर है उसको क्या करें, अच्छे से अपलोड करें। अगर अच्छे से अपलोड नहीं होगा तो क्या किया, रद्द कर दिया जाएगा। नंबर तीन, आवेदन मूल्य का ऑनलाइन भुगतान न किया जाने पर आपका क्या है, उम्मीदवारी रद्द कर दिया जाए। आप क्या करेंगे, समय से पेमेंट कर देंगे ताकि आप परीक्षा में बैठ सकें, उपस्थित हो सकें। चार नंबर पे आवेदन में गलत सूचना नहीं देना है आपको किसी प्रकार की। अगर गलत सूचना पाई जाती है तो आपको क्या है, दंडित किया जाएगा, आपके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी और आप आपकी परीक्षा जो है वो रद्द कर दी जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है पाँच नंबर, गलत आरक्षण कोड का भरा जाना। अगर आप जनरल हैं या ओबीसी भर देते हैं या एससी भर देते हैं तो आपकी जो उम्मीदवारिता है वो क्या कर दी, रद्द कर दी जाएगी। इसलिए क्या करें, इस पर ध्यान दें कि आप कोई भी गलत जानकारी न दें। आप इसे वीडियो को पास करके देख सकते हैं। ओके, और आवेदन में जन्म तिथि जो डालें वो सही डालें, अपनी डालें। ठीक है, आवेदन में लिंग जेंडर जो भी डालें वो अपना ही डालें और सही डालें। ठीक है, किसी प्रकार की गलत जानकारी न दें, अन्यथा आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है वो रोक दी जाएगी। अगर आप बाय the way किसी गलत काम में संलिप्त पाए जाते हैं तो आपकी जो उम्मीदवारी वो नष्ट कर दी जाएगी या रद्द कर दी जाएगी। ओके, इसलिए बहुत ही सोच समझ कर फॉर्म में आवेदन करें। और एक चीज़ का आप लोग विशेष ध्यान दें कि फॉर्म भरते समय अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अपना ही डालें ताकि आने वाली आगे की जानकारी आपको आप तक पहुंचाई जा सके, क्योंकि अगर आपका मोबाइल नंबर या आपकी ईमेल आईडी नहीं होगी तो जानकारी आप तक नहीं पहुंच पाएगी। इसलिए फॉर्म भरते समय आप क्या करें, अपना मोबाइल नंबर दें और अपनी ईमेल आईडी दें जो हमेशा आपके लिए चालू रहती हो। ठीक है, इस हिसाब से आपको फॉर्म फिल करना है। अगर आपको बिहार police से रिलेटेड जो भी वीडियो चाहिए या सारी जानकारी चाहिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आप तक सारी जानकारी पहुंचाएंगे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, और सारी वीडियो हम अपलोड करते रहेंगे बिहार police से संबंधित। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Okay, thank you.
और फ्रेंड ध्यान रखें, इसकी जो ऑनलाइन की डेट है, ऑनलाइन जो स्टार्ट होंगे वो 27 जुलाई 2020 से और स्टार्ट होंगे। इसकी जो लास्ट डेट है वो 10 सितंबर है, 10 सितंबर है। और इसकी जो फीस पे करने की जो डेट है वो भी कितनी है, 10 सितंबर है। इसलिए समय से आवेदन कर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और एक बात का और ध्यान दें, जो जनरल ओबीसी के लिए जो फीस पे करना है वो चार सौ पचास रुपये पे करना है। जनरल ओबीसी और ईवीएस कैंडिडेट के लिए चार सौ पचास रुपये फीस देना पड़ेगा और एससी एसटी के लिए एक सौ बारह रुपये देना पड़ेगा। एस सी एस टी अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए एक सौ बारह रुपये फीस देना पड़ेगा। फीस का जो मोड होगा किस माध्यम से, आप credit card, debit card, net banking या एसबीआई का ई चालान के माध्यम से आप फीस जमा कर सकते हैं, आप फीस दे सकते हैं। ओके, और इसकी जो ऑनलाइन की स्टार्ट की डेट है वो 27 जुलाई से स्टार्ट है और रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो 10 सितंबर दिया गया है और पेमेंट करने की जो लास्ट डेट है वो भी 10 सितंबर है। ओके, और इस पर जो एज दी गई है, मिनिमम एज है वो 18 साल, मैक्स कम से कम आपकी 18 साल एज होना चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 25 साल। ये जनरल और ईवीएस कैंडिडेट के लिए है। जनरल ईवीएस कैंडिडेट के लिए जो फॉर्म अप्लाई करेंगे वो 18 से 25 साल के बीच में उनकी एज होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 27 साल ये ओबीसी कैंडिडेट के लिए है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए है और महिलाओं के लिए वो अधिकतम एज 30 साल है। बिहार police से संबंधित सारी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आता है या आगे की कोई भी जानकारी एग्जाम से रिलेटेड या परीक्षा से रिलेटेड कोई भी जानकारी होगी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कोई भी असुविधा हो हमसे कमेंट करके। Okay, thank for watching.